अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ aloo chop की रेसिपी शेयर करूंगी, तो चलिए बनाने चलते हैं।
यहाँ हमारी अदरक है, तीन हरी मिर्च है, लहसुन की कलियाँ हैं और धनिया पत्ते हैं। भुनी हुई बादाम है, तलने के लिए तेल है, एक कप besan है, एक बड़ी चम्मच नमक है, चार से पाँच आलू है। मसाले में लाल मिर्च पाउडर है, जीरा पाउडर है, काली मिर्च का पाउडर है, थोड़ी सी गरम मसाले हैं, हल्दी पाउडर है, एक कप पानी है। एक ग्राइंडर जार में लहसुन, अदरक, हरी मिर्च को डालकर पेस्ट बना लेंगे। हमारी पेस्ट तैयार है। एक बाउल लेंगे, उसमें एक कप besan लेंगे, पेस्ट ऐड करेंगे और सारे मसाले ऐड करेंगे। अब धनिया पत्ती डालेंगे और नमक डालेंगे। थोड़ी थोड़ी पानी देकर बैटर तैयार कर लेंगे। अब थोड़ी थोड़ी पानी देकर के बटर बनाएं ताकि लम्स न पड़े। हमारी बैटर रेडी है। गर्म हो जाने पर पचफोरन ऐड करेंगे। अब पीसी हुई पेस्ट डालेंगे और सारे मसाले ऐड करेंगे। मसाले थोड़े भुन जाने पर अब नमक डालेंगे। हमने आलू को बॉयल कर लिए थे, इसे मैश कर लेते हैं। हमारे मसाले भून कर तैयार हो चुकी है। इसमें अब आलू ऐड करेंगे। अब मसाले में आलू को मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स हो जाने पर अब इसमें बादाम डालूंगी। अब इसमें धनिया पत्ती ऐड करूंगी ताकि टेस्ट बढ़ जाए। फ्रेंड्स, हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। आलू ठंडी हो जाने पर टिक्कियाँ बना लूँगी। आप जैसा टिक्कियाँ बनाना चाहते हैं वैसा बनाइए, मैं गोल शेप दे रही हूँ। तरीके से सारी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। हमारी टिक्की बनकर तैयार है। अब इसे फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में टिक्की तलने के लिए तेल गर्म कर लेंगे। टिक्की को बैटर में लपेट कर तल लेती हूँ। एक साइड ब्राउन हो जाने पर टिक्कियों को पलट लेंगे। हमारी टिक्की तल कर तैयार है। अब इसे निकाल लेते हैं। हमारी aloo chop बनके तैयार है। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल बेल आइकन को प्रेस करें। और और अगले वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय, अस्सलाम वालेकुम।